नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों कैसे हैं आप सब भी एक बार फिर से हिमाचल प्रदेश कीन खुबसुर्थ वादियों से मैं आपकी बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने चैनल पर तो शाम के चार से पांच बजे का टाइम हो रहा है और संसेट से पहले का जो खूसुत व्यू है वो मैं आपको दिखा रही हूं मेरे घर के आसपास देखी थोड़ी बहुत बची है और पहाडों में जब धूप जाने वाली होती है तो बहुत थंडी लगती है जो शहर में ज बढ़ा सा अलग बनाने वाले हैं तो चलिए आप साथ शेयर करने वाली हूं मैं देखे यह जो दाल है इस दाल का नाम है कुलती कुलत भी कहते हैं सबकिया पर इपनी भाशा है आप अपने गाउं से जहां से वीडियो देख रहे हैं क्या बोलते हैं इसे आप बताएगा ज इस पनाएंगे सबसे पहली बात कि कुलती की डाल तासीर में घरम रहती है विंटर में खाना जो बहुत लाब दयक माना जाता है 2 that ऐसे पत्थरी की जो प्रॉब्लम होँती है वो भी दूर होती है कुलती का पानी पथरी के पेशेंट यानि स्टोन के पेशेंट के लिए रेकमेंड किया जाता है डॉक्टर की तरफ से बहुत ही फाइदेमंद होता है तो दाल को हमने धो के बॉइल करने के लिए लगा दिया है शाम होने वाली है होने ही लगी थी और शाम होते ही देखिए पहौड़ों में स्टार्ट हो जाती है दिन बर तो बहुत अच्छी दूप के लिए रहती है तो इसलिए हमने बुखारी भी जलानी स्टार्ट कर दी है जैसी बुखारी तपेगी वैसी खाने पीने में गरम-गरम कमरे में मज़ा ही कुछ अलग आता है तो चलिए तड़के की तैयारी कर दे देखे धनीया के जो बीज होते हैं ऑईल में डाल दी है। सिंपल सा चॉप कर दिया है मोटा मोटा सा प्याज और लशुन साथ में देखे लाल मिर्च को मोटे मोटे टुकडे उसके की खाना अपना तरीका होता है लेकिन गाओं के जो खाने का उसमें स्वाद अलग होता है वो क्यों होता है वो मैं आपको बताती हूं कि गाउं में जादा तर अपने ही खेट की बनी हुई साख सब्जियां और दालें खाय जाती है उनका स्वाद वैसे ही उनके अंदर नैचरल एक टेस्ट होता है क्योंकि वो और गैनिक सब्जियां होती है बहुत ही लाजवा कि अपने ही खेट की बनी हुई साख सब्जियों डालों में आता है तो अच्छे से तड़का लगाने के बाद देखिए कुल्थी हमारी बॉइल हो चुकी है और इसमें डाल देंगे हम पानी नहीं डालना है बर सूखी कुल्थी डाल देनी है और उसके बाद इसको अच्छ सब्सक्राइब होती है सर्दियों में खा लेनी चाहिए क्योंकि इसकी तासिर गरम रहती है और हमारी बॉड़ी को वाम रखती है और हेल्दी होती है यह जुखाम खांसी बुखार में भी बहुत लाबदायक होती है तो आज हम खिचडी डाल नहीं बनाएंगे आज हम इसक चाहिए के लिए चाहिए के साथ के लिए रोटी परांठा मकी की रोटी हल्वा या इस टाइब की कुछने कुछ स्नैक्स में बना देते हैं और उस खाने को हमारे यहां पर दोपहरी काया जाता है तो देखिए उसके बाद हरा धनिया इसमें डालके बहुत ही लाजवाब ट बरतन चाहिए इनका इंडेक्शन बड़ा ही लाजवाब था आपने देखा होगा तो देखिए बहुत ही टेस्टी सी मोडी तयार हो गई है सार्व कर दिया और साथ में डाल दिया है नीमबू के साथ तो इतना ही मज़ा आता अगर इसमें कच्चा कच्चा प्याज डाल दे तो और भी मज़ा आता है बहुत ही मज़ा आया था और इसके साथ अगर चाहे मिल जाए तो मज़ा ही कुछ और आ जाए मैं बता नहीं सकती है आपको आप भी बनाएगा अपनी फैमिली के साथ इंजॉय कीजेगा आज का टेस्टी टेस्टी के स्नैक्स हमारा तयार है मिलू होंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बाद